अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के नाम पर वीएचपी और शिवसेना कार्यक्रम कर रही है। अयोध्या में किस तरीके की सुरक्षा व्यवस्थाएँ हैं, कैसे कानून व्यवस्था बनाई जाएगी, हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तर प्रदेश के अपर पुलिस महानिदेशक कानून व्यवस्था आनंद कुमार जी हैं। सर, क्या सुरक्षा के इंतजाम हैं?
देखिए, अयोध्या में आप, मैं आपको बड़ा स्पष्ट तौर पे बता दूँ कि सिक्योरिटी स्कीम बनी हुई है अयोध्या की। उस सिक्योरिटी स्कीम को अक्षरशः उसको अनुपालन किया जा रहा है, उसको लागू कर दिया गया है। इस सिक्योरिटी सुरक्षा स्कीम के तहत पूरे अयोध्या को जोन और सेक्टर में बांटा गया है। सभी जगह राजपत्रित अधिकारियों की ड्यूटी लगाई गई है। जहाँ जहाँ पर भी बैरियर आदि लगाने हैं उसको हम लोगों ने किया है, जिससे कि भीड़ अनियंत्रित ना हो सके और भीड़ का नियंत्रण सफलता सफलतापूर्वक किया जा सके। जो अयोध्या रेड जोन और येलो जोन में में विभाजित है, रेड जोन में रिस्ट्रिक्शंस है माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेशानुसार, उसमें किसी प्रकार की कोई नई परिपाटी नहीं होने दी जाएगी। जो एक व्यवस्था बनी हुई है उसी का संचालन होगा विदाउट एनी एक्सेप्शन। और जो जितनी संख्या में लोग निर्धारित हैं जो दर्शन के लिए जा सकते हैं दर्शनार्थी, उतने ही जाएंगे। और इस बात का भी हम लोगों ने आठ घंटे का दर्शन का समय है, उस आठ घंटे में चार घंटे पूर्वाह्न में और चार घंटे अपराह्न में, तो उसी दौरान लोग दर्शन के लिए जा सकते हैं और निर्धारित प्रक्रिया अनुसार, निर्धारित मानक के अनुसार। और
क्या कोई अप्रिय स्थिति पैदा होने पर सेना से भी मदद ली जाएगी? सेना भी अलर्ट पर रखी गई है, सेना के अधिकारियों से बातचीत कर रखी है, पहले से लाइजनिंग है।
देखिए, इस तरह की स्थिति बनने की तो पहली बात तो स्थिति ही नहीं है, और दूसरी बात, अगर ऐसी स्थिति मान लीजिए अगर इस तरह की कोई आती है तो उसका एक कंटीजेंसी प्लान है जो कि बना हुआ, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा मैं खुलासा नहीं करूँगा, लेकिन हर जगह की एक कंटीजेंसी प्लान होती है, प्लान ए या प्लान बी, लेकिन ऐसी कोई स्थिति है नहीं।
एक सौ चवालीस लागू है क्या? और अगर लागू है तो इतनी भारी संख्या में लोगों को आने की अनुमति क्यों दी गई?
देखिए, धारा 144 एक प्रायोजन है कानून में, जिसके तहत जिला प्रशासन को यह अधिकार मिल जाता है कि चार से अधिक व्यक्तियों के एक जगह पे इकट्ठा होने पर के बारे में वो अपने स्वयं विवेक से निर्णय ले सके। तो वहाँ का जिला प्रशासन इस इस बारे में सेंसिटाइज्ड है और जिला प्रशासन अपने विवेकानुसार इस बात का निर्णय करेगा कि कहाँ पर ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज करने की आवश्यकता है। 144 एक एनेबलिंग प्रोविज़न है लॉ में, जो इस बात की शक्ति देता है वहाँ के जिला प्रशासन को कि व्यक्तियों का समूह को कहाँ पर इकट्ठा होने की अनुमति या उनको डिनाई करने का अधिकार मिल जाता है। तो ये जिला प्रशासन अपने विवेक से इस बात को तय करेगा।